हेलो एवरीवन, आज हम कर रहे हैं Mid Day Meal Scheme जो कि 1995 में आई थी और इसी स्कीम का नाम बदल कर अब PM poshan स्कीम हो चुका है। सबसे पहले हम इसमें इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे, इसके बैकग्राउंड को समझेंगे, फिर इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं वो देखेंगे, कौन-कौन से प्रोग्राम्स इसमें बाद में चेंज हुए, कन्वर्जन हुआ उसको समझेंगे, क्या-क्या मॉनिटरिंग मैकेनिज्म रहा है MDM योजना के अंदर वो देखेंगे, और जो PM poshan स्कीम आई है 2021 के अंदर उसमें मेन एस्पेक्ट्स क्या है, मतलब क्या गवर्नमेंट कुछ नया करने वाली है उसको समझेंगे। तो स्टेप बाय स्टेप देखते हैं। Mid Day Meal Scheme जो है वो 15 अगस्त 1995 में आई थी और इसका जो मेन एम था वो फ्री मील प्रोवाइड करना था, जो कि क्लास फर्स्ट से फिफ्थ तक के बच्चे हैं उनको, प्राइमरी एजुकेशन के बच्चों को एक टाइम का फ्री फूड देना था, ठीक है। और इसको इंट्रोड्यूस किया गया इसे national programme of nutritional support to primary education, इस नाम से इसको जाना गया। फिर जो है वैसे जो ये स्कीम है वो 1960 में इंट्रोड्यूस की गई थी, किनके द्वारा? चीफ मिनिस्टर ऑफ तमिलनाडु। ये फर्स्ट स्टेट था जहाँ पर इसकी शुरुआत हुई 1960 के अंदर। उन्होंने अपने जो गवर्नमेंट स्कूल, इनका नाम था कामराज, जो चीफ मिनिस्टर थे उस टाइम के, उन्होंने फूड, फ्री फूड प्रोवाइड करना शुरू करा था स्कूल में। फिर उनको देख के और स्टेट्स के सीएम ने भी इसको, इस आइडिया को अडॉप्ट किया, इस प्रोग्राम को अपने स्कूल्स के अंदर, अपने स्टेट्स के अंदर आ, करना शुरू किया। तो जब 1995 में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थी वो, वो थे पीवी नरसिम्हा राव थे, जब उन्होंने इस स्कीम को देखा कि ये बहुत इफेक्टिव हो सकती है तो उन्होंने इसको नेशनलाइज कर दिया। तब इसका नाम जो है वो Mid Day Meal Scheme पड़ा। वहाँ से ये स्कीम जो है पूरे इंडिया के अंदर फिर लागू। फिर 2007 के अंदर जो ये स्कीम है इसके अंदर अपर प्राइमरी स्कूल के बच्चे भी जुड़ गए। पहले सिर्फ प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए, प्राइमरी एजुकेशन बच्चों के लिए ये वाली स्कीम थी, लेकिन अब इसके अंदर 2007 के बाद अपर प्राइमरी जो कि क्लास 6 टू 8 तक के बच्चे होते हैं उनको भी इंक्लूड कर लिया गया। तो इस स्कीम का जो नाम रख दिया गया वो था national programme of a mid day meal, ठीक है, ये इसका नाम रख दिया गया, नेम कर दिया गया, रीनेम किया से किया गया PM poshan के नाम से, जिसका मतलब है प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना, ठीक है। अब हम इसके ऑब्जेक्टिव्स देखते हैं कि Mid Day Meal Scheme जब शुरुआत हुई थी इसकी तो इसके मेन ऑब्जेक्टिव्स क्या थे। मेन ऑब्जेक्टिव था कि न्यूट्रिशनल स्टेट को बढ़ाना, ठीक है, इंप्रूव करना बच्चों की। एंड द सेकंड, जो पुअर चिल्ड्रन है और जो डिसएडवांटेज सेक्शन से बिलोंग करते हैं वो स्कूल में आएँ, अटेंड करें, मीन इनरोलमेंट को बढ़ाना था ताकि बच्चे रेगुलरली अट्रैक्ट होकर स्कूल में जैसे कि फूड मिलता है उसको, उसको देख कर आएँ और उनकी हंगर को भी कम किया जा सके। टू अवॉइड द वेस्टेज, जो भी वेस्टेज होती है, जैसे कि बच्चे जो हैं वो बीच में स्कूल छोड़ जाते हैं, ड्रॉप आउट कर जाते हैं प्राइमरी एजुकेशन में, तो वो भी जो है कम किया जा सके उसको। To enhance the universalisation of a primary education, जो कि उस टाइम पे हमें पता है कि टास्क चल रहा था कि यूनिवर्सलाइजेशन प्राइमरी एजुकेशन का उसको बढ़ाया जाए। तो ये इनके कुछ मेन पर्पज़ थे, ऑब्जेक्टिव थे Mid Day Meal Scheme के। अब हमारे पास कि कौन-कौन से प्रोग्राम कन्वर्ज हुए, चेंज हुए, कौन-कौन सी चीज़ें जो है, क्योंकि ये जो प्रोग्राम है वो 1995 के अंदर आ गया था, तब से लेके 2001 के अंदर इसके अंदर बहुत सारे एडिशन किए गए। हम सारे ईयर्स के एडिशन को तो नहीं देखेंगे, लेकिन कुछ ऐसे मेन जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनको यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। जैसे कि 2004 के अंदर, 6 के अंदर और 2015 में और 2021 के अंदर क्या क्या कॉस्ट वैल्यू के अंदर चेंज आया, कैलोरीज के अंदर क्या चेंज किया गया और प्रोटीन्स वैल्यू के अंदर क्या चेंज किया गया उसको देखेंगे। तो पर चाइल्ड जो कॉस्ट थी 2004 से पहले भी और 2000 तक एक रुपया थी, मतलब पर बच्चे पर एक रुपया जो है गवर्नमेंट जो है देगी उन उनके फूड के ऊपर। और ये जो है बढ़कर हो गई one point eight zero per child northern जो स्टेट थे उसके अंदर, और अदर स्टेट में ये हो गई वन पॉइंट फाइव ज़ीरो। ऐसी टू थाउजेंड फाइव के अंदर दो हज़ार सात के बाद हमें पता है कि अपर प्राइमरी जो स्कूल के जो बच्चे थे, अपर प्राइमरी एजुकेशन के जो बच्चे थे, उनके लिए भी ये स्कीम जो है वो स्टार्ट हो चुकी थी। तो जो प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं उनके लिए जो कॉस्ट हो गई थी वो थ्री पॉइंट एट सिक्स हो गई थी और अपर प्राइमरी वालों के लिए फाइव पॉइंट सेवन एट हो गई थी, ठीक है। ऐसे ही इनके अंदर कैलोरीज़ के अंदर भी चेंज किया गया, जैसे कि दो हज़ार चार में जो पर बच्चे को कैलोरी दी जानी थी वो तीन सौ थी और दो हज़ार छः के अंदर ये कितनी हो गई बढ़कर चार सौ पचास, और ऐसे ही दो हज़ार पंद्रह में ये प्राइमरी बच्चे के लिए चार सौ पचास ही रही और अपर प्राइमरी के लिए ये सात सौ हो गई, ठीक है। प्रोटीन वैल्यू जो थी वो आठ से बारह ग्राम थी, ये बढ़कर जो है दो हज़ार छः के अंदर पूरा पूरा बारह ग्राम हो गई और फिर जो है दो हज़ार पंद्रह में प्राइमरी बच्चे के लिए बारह ग्राम ही रही और अपर प्राइमरी के लिए ट्वेंटी ग्राम्स हो गई, ठीक है। इस तरह से इसमें चेंजेस आए। अब हम देखते हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के अंदर जो है न्यूट्रिशनल जो वैल्यू है, जो नॉर्म्स है वो कैसे, इक्कीस के अंदर जो वैल्यू है कॉस्ट की वो हो गई है जो पर चाइल्ड प्राइमरी क्लास के बच्चे के लिए हो गई है फोर पॉइंट फोर एट, ठीक है, पर बच्चे के लिए ये, और अपर प्राइमरी वाले बच्चे के लिए सिक्स पॉइंट सेवन वन रुपीज़, ठीक है। और जो कैलोरीज़ हैं वो प्राइमरी बच्चे के लिए कितनी है, वही है फोर फिफ्टी, और अपर प्राइमरी वालों के लिए हो गई है सेवन हंड्रेड। ऐसी जो प्रोटीन वैल्यू है वो भी सेम ही है, बारह ग्राम बीस ग्राम, मीन्स हमारे पास कैलोरीज और प्रोटीन सेम है। और इसमें और भी एडिशन किए गए हैं, जैसे वेजिटेबल्स हो गया, ऑयल का एडिशन हो गया, पल्सीज हो गई, वो भी अब इसके अंदर एडिशन किया गया इसी कॉस्ट के अंदर। बस इसमें जो है कॉस्ट जो है वो बढ़ चुकी है, ठीक है। इसके अलावा दो हज़ार चार से पहले हमारे पास ये तीन चीज़ें नहीं थी, जैसे कि ट्रांसपोर्ट सब्सिडी जो कि गवर्नमेंट देती थी, मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन करना कि कैसा खाना दिया जा रहा है, ठीक है, इन्हेंस करना जो भी असिस्टेंस जो भी खर्च है सेंट्रल का स्टेट का उसको। तो ये जो तीन चीज़ें इस पर गौर की गई दो हज़ार चार के अंदर, ठीक है। ट्रांसपोर्ट जो आने जाने का खर्चा था वो भी फिर गवर्नमेंट प्रोवाइड करने लगी कि फूड कैसे आएगा जाएगा, ठीक है। मॉनिटरिंग इवैल्यूएशन के लिए टीम्स बनने लगी दो हज़ार चार के बाद, ठीक है। दो हज़ार पंद्रह के अंदर कुछ रूल्स बनाए किसने, जो Mid Day Meal Scheme थी उसने कुछ रूल्स बनाए जो कि इंपॉर्टेंट हैं, उसको हम देखते हैं। सबसे पहला जो रूल था वो था कि schools are empowered to utilise other fund, ठीक है। कई बार क्या होता है कि मान लो कि फूड जो हमें लेना है उसके लिए हमारे पास फंड्स ख़त्म हो गए, उस सिचुएशन में ऐसे ना हो कि बच्चे भूखे रह जाएं, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। उस सिचुएशन में अदर फंड्स को यूज़ किया जाए, इसलिए जो है स्कूल्स को एम्पावर किया जाएगा। फिर जो है labs to be take on a monthly testing of a meal on a random basis, ठीक है। जो खाना बच्चों को दिया जा रहा है उसकी लैब टेस्टिंग होगी कि वो खाना जो है वो प्रोटीन उसमें है भी या नहीं है, ठीक है, किस तरह का खाना बच्चे को दिया जा रहा है उसकी क्वालिटी को चेक किया जाएगा।
फिर इसके अलावा जो थर्ड रूल बनाया वो ये था कि जो भी बच्चा है, अगर कोई भी बच्चा है उसको तीन दिनों तक लगातार खाना नहीं मिल रहा या पाँच दिन किसी भी महीने के लगातार उसको पाँच दिन खाना नहीं मिला, तो क्या लेगी गवर्नमेंट, एक स्ट्रिक्ट एक्शन लेगी, जिसके लिए क्या होगा, कोई भी पर्सन और एजेंसीज को क्या किया जाएगा, अपॉइंट किया जाएगा, ताकि उस जगह पे जहाँ पे ऐसा हुआ है वहाँ पे ऐसा क्यों हुआ है और आगे ऐसा ना हो, उसके लिए कुछ पर्सनस को या एजेंसीज को अपॉइंट किया जाएगा। ठीक है, तो ये जो रूल्स रहे 2015 के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको एक्सप्लेन करने। अब है हमारे पास मॉनिटरिंग मैकेनिज्म। ये बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है इस स्कीम का, क्योंकि जब ये स्कीम आई उसके बाद बहुत सारे क्वेश्चंस अराइज होने लगे क्वालिटी के ऊपर, जो अपोजिशन पार्टी है उनको तो बहाना चाहिए होता है इन सब चीज़ों का। तो ये बच्चों का मामला था, तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था वो था मॉनिटरिंग करना कि किस तरह का खाना दिया जा रहा है, जो दिया जा रहा है उसकी कॉस्ट वैल्यू यूज़ की जा रही है, यानी किचन कैसा है, वहाँ पर डिवाइसेस कैसे यूज़ हो रहे हैं। तो ये छोटी छोटी बहुत सारी बातें थी, ठीक है, और कैसे फंड्स जो है वो डिवाइड हो। तो इसलिए जो सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था वो मॉनिटरिंग का था। तो इसमें फाइव टू सिक्स ऐसे स्टेप्स हैं जो गवर्नमेंट ने जिसको जो प्रोविजंस बनाए उसके लिए। तो इन स्टेप्स को हम देखेंगे कि कौन कौन सी अरेंजमेंट्स जो है मॉनिटरिंग के लिए की गई। तो इसको वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले इसमें arrangement for the local level monitoring, ठीक है, लोकल लेवल जो मॉनिटरिंग है उसके लिए क्या किया गया, जैसे ग्राम पंचायत, कमेटी मेंबर्स, तो ये सब मॉनिटरिंग कर सकते हैं। इसमें किस क्या क्या चीज़ें आ जाएंगी, जैसे wholesomeness and the regularity of mid day meal, कि जो Mid Day Meal जो स्कीम है, जो खाना है वो रोज़ रेगुलर प्रोवाइड किया भी जा रहा है या नहीं किया जा रहा है, मीन्स ऐसा है कि कभी कभी मिस कर रहे हैं या आ, कुछ हो रहा है, ठीक है। क्लीनलीनेस और क्वालिटी को, ठीक है, क्या क्लीन क्लीन वे से बनाया जा रहा है और क्वालिटी ऑफ फूड कैसी है। इम्प्लीमेंटेशन ऑफ मेन्यू, जो भी मेन्यू जो है डिसाइड किया गया गवर्नमेंट के द्वारा उसके इम्प्लीमेंटेशन हो भी रहा है या नहीं। सोशल जेंडर इक्वलिटी, जो भी जो बच्चों के बीच में, जेंडर के बीच में लड़का लड़की या कोई भी और भेदभाव तो नहीं किया जा रहा, तो ये सारी चीज़ें जो है वो चेक करना। हमारे पास inspection by the state government officer, सबसे पहले हमने किया लोकल में, जैसे कि स्कूल के अंदर ही कैसे मॉनिटरिंग की जा सकती है। अब है कि गवर्नमेंट बाहर से किसी सुपरवाइज़र को भेज रही है या इंस्पेक्टर को भेज रही है या किसी स्कूल के या कॉलेज के प्रोफेसर को भेज रही है, तो ये बाहर से आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मॉनिटरिंग करना, तो उनमें क्या देखा जाएगा कि जो प्रोग्राम है वो कितना इम्प्लीमेंट हो रहा है, वही क्वालिटी को भी देखा जाएगा, कहाँ तक फंड्स यूज़ हो रहे हैं ये देखा जाएगा। फिर है हमारे पास थर्ड टाइप की जो मॉनिटरिंग है वो आती है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के द्वारा, उनको भी इसमें इंक्लूड किया गया कि वो भी आके मॉनिटर करेंगे। वो क्या चेक करेंगे, वो फूड कितना क्वांटिटी के अंदर जा रहा है, क्वालिटी भी देखेंगे और क्वांटिटी भी देखेंगे, और उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि कंटिन्यूस अवेलेबल हो, ऐसे ना हो कि ख़त्म हो जाए। तो ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई वो किसको दी गई, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया को दी गई, ठीक है। जो फेयर फेयर जो एवरेज ऑफ क्वालिटी जो फूड है वो प्रोवाइड किया जाए, ये जो इंश्योर होगा, ठीक है। अब जो ये चेकिंग है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया की वो किसके द्वारा होगी, जैसे कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्ट कलेक्टर हो गए, ठीक है, और हमारे पास चीफ एग्जीक्यूटिव्स हो गए, ऑफिसर्स हो गए बड़े बड़े, उनके द्वारा इस क्वालिटी को चेक किया जाएगा, खाने की क्वालिटी को, ठीक है। और ये कंटिन्यूस जो है इसकी सप्लाई जो है किसके हाथ में है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के हाथ। फिर इसके अंदर जो स्टेप आता है कि गवर्नमेंट जो है पीरियोडिक रिटर्न देगी। मीन्स जो भी सबमिशन आया है कि कितना यूज़ हुआ है, कितनी ज़रूरत है, कितनी कमी हो गई, वो सब चीज़ें जो हैं वो गवर्नमेंट जो है स्कूल को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करेगी कि क्या चेंजेस आने चाहिए, कैसे आने चाहिए, क्वालिटी क्वांटिटी सब तरीके के, कॉस्ट क्या होगी, ट्रांसपोर्टेशन कैसे होगी। तो ये जो है गवर्नमेंट का एक रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ रहेगी कि वो स्कूल्स को गाइड करे इस चीज़ के लिए, ठीक है। तो इसमें जो है वो रिपोर्ट जो है सबमिट करेगी, रिटर्न जो है पीरियोडिक, जो भी अगर मॉनिटरिंग के लिए उसने किसी को भेजा है तो उसके जो फीडबैक है वो भी तो उसको स्कूल्स के अंदर प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो ये गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी। फिर है हमारे पास monitoring by the school social research, ठीक है, सोशल साइंस रिसर्च। ऐसे ही 41 इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनको लगाया गया मॉनिटरिंग के लिए MDM स्कीम के अंदर, ठीक है। तो उस टाइम पे जो सोशल साइंस जो रिसर्च सेंटर्स थे उसमें से 41 इंस्टीट्यूशन जो है उनको इसी मॉनिटरिंग के लिए रखा गया। शिकायत है उसका निवारण करना है, मान लो कि गवर्नमेंट को या कोई भी पेरेंट है वो शिकायत कर रहे हैं कि खाना ठीक से नहीं दिया जा रहा है, व्हाटएवर कोई भी इशू हो सकता है, तो उसका जो काम है वो स्टेट और यूनियन टेरिटरीज़ का है, वो जो है वो रिप्लाई करेंगी, एक डेडिकेटेड मैकेनिज़्म उसके लिए तैयार करेंगी, ठीक है, और ताकि जो है उस चीज़ का जल्दी से निवारण किया जा सके, ठीक है। फिर नेक्स्ट है, अब है हमारे पास PM poshan स्कीम, प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना, जो कि हमें पता है कि Mid Day Meal Scheme को इस नाम से अब रिप्लेस कर दिया गया है, तो उसको हम देखते हैं। तो ये सितंबर 2021 के अंदर यूनियन कैबिनेट के द्वारा लॉन्च की गई, जिसका जो मेन एम है कि एक मतलब टाइम का जो है गर्म जो फूड बच्चे को प्रोवाइड किया जाए, स्पेशली गवर्नमेंट जो स्कूल्स हैं वहाँ पे, विद द फाइनेंशियल बजट। कितना फाइनेंशियल बजट पास हुआ? 10,234 करोड़ रुपीस का जो बजट है वो पास हुआ है। इस स्कीम का जो मेन एम है, ठीक है, वो क्या है? न्यूट्रिशनल स्टेटस जो है, ठीक है, न्यूट्रिशनल स्टेटस को इम्प्रूव करना है। किसका? बच्चों के, जो प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं उनका, जो एडोलेसेंट गर्ल्स हैं, किशोरावस्था की गर्ल्स हैं, प्रेग्नेंट वीमेंस हैं और लैक्टेटिंग मदर्स हैं जो बच्चों को मतलब मिल्क फीड करवाती हैं, तो उन सबकी न्यूट्रिशन का ध्यान रखना है, ठीक है, उनके न्यूट्रिशनल स्टेटस को इम्प्रूव करना है। और इसके अलावा जो न्यूट्रिशनल एक्सपर्ट्स हैं वो अपॉइंट करना स्कूल्स के अंदर, ताकि इन सब ये चीज़ें इंप्लीमेंट हो रही हैं नहीं हो रही हैं उसको देखने के लिए, और cooking gardens, cooking competitions provide करना, बनाना, उसको डेवलप करना गवर्नमेंट गवर्नमेंट स्कूल्स के अंदर, ताकि प्रमोट किया जाए इनोवेटिव मेन्यूज़ को, ठीक है। अब हमारे पास मेन एस्पेक्ट्स क्या है PM poshan स्कीम के। इसमें सबसे पहले हम ये तो देख ही चुके हैं कि कुकिंग कॉस्ट को इन्हेंस किया गया है 2021 के अंदर, कि पहले जो है 1.80 पर चाइल्ड कॉस्ट रहती थी, उसको इम्प्रूव करके 4.97 तक ले लिया जाएगा। और इसके बाद जो अपर प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं उसकी कॉस्ट को 7.45 तक जो है कर दिया जाएगा 2026 तक। फिर जो है इसकी इसी कॉस्ट के अंदर अदर इंग्रेडिएंट्स भी इंक्लूड होंगे, नॉट जस्ट कैलोरी और प्रोटीन को बढ़ाने की बात की गई, pulses, vegetable, cooking oil etcetera जो अदर जो खर्चे हैं वो भी इसी कॉस्ट के अंदर इंक्लूड किए जाएंगे। फिर है हमारे पास जो कुकिंग हेल्पर्स हैं उनको कितना दिया जाएगा, थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ दिया जाएगा और टेन मंथ्स के लिए दिया जाएगा एक साल के अंदर। फिर इसके अलावा जो ट्रांसपोर्ट्स, असिस्टेंस और जो किचन डिवाइसेस हैं, किचन रिपेयर कॉस्ट है, इनको इन्हेंस किया जाएगा, ठीक है। और जो Thousand rupees sorry ten thousand जो है पर यूनिट किचन का जो एरिया है उसके अंदर दिया जाएगा। अगर उसको कंस्ट्रक्ट करने की ज़रूरत है, रिकंस्ट्रक्ट करने की ज़रूरत है, अगर वो किचन दस साल पुराना हो चुका है उस केस के अंदर जो गवर्नमेंट जो है उसके लिए क्या देगी, टेन थाउजेंड पर यूनिट देगी। फिर है हमारे पास provisions of meal during the summer vacation. Summer vacation के अंदर मान लो जहाँ पे एक डिज़ास्टर आया या बाढ़ें आ चुकी हैं, इफेक्टेड एरियाज़ हैं, बच्चों की तो छुट्टी होती है, बच्चे घर पे होते हैं, उस टाइम पे वो जो Mid Day Meal का जो फंड है वो इन बच्चों पे लगाया जाए, वहाँ के बच्चों को मील प्रोवाइड किया जाए। फिर हमारे पास fortification of a food item in a systematic manner, ठीक है, by the Food Corporation of India FCI, इसके बारे में हम पहले पढ़ ही चुके हैं कि क्या है, तो उनके द्वारा जो एक सिस्टमेटिक मैनर से जांच की जाए फूड की। तो ये सारे जो है मेन एस्पेक्ट्स थे हमारे पास। तो इसी के साथ हमारे टॉपिक कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching, keep watching this channel, stay blessed, stay happy.